So, hey guys, what's up and welcome back to SLS 18 Jones So guys, आज की इस video में न, हम आप लोगों को कुछ इस्टाइ की broken heart photo edit करना सिखाने वाले हैं और आप ये जो photo देख रहे हैं, इस photo को हम लोग केवल अपनी Snapchat app में ही edit करने वाले हैं तो आपको इस video में पूरा मज़ा आने वाला है guys तो फटा-फट से इस video को like कर दीजेगा, channel पे नए तो subscribe कर दीजेगा तो चलिए इस video को हम लोग सुरू कर लेते हैं So guys, सबसे पहले आपको अपनी Snapchat app को open करके simple से इस plus वाली icon पे click कर देना होगा और click करते ही guys gallery यहाँ से open हो जाएगी तो आपको जिस भी photo को edit करना होगा उससे select कर लेंगे जैसे कि आज मुझे इस वाली photo को edit करना है तो मैं इस वाली photo को अपनी Snapchat app में open कर लिया हूँ और open कर लेने वाद सबसे पहले step में guys आप लोग को क्या करना होगा इस pencil वाली icon पे click कर देना होगा और आप लोगों को simple से ऐसे पूरा एकदम नीचे चली आना होगा guys नीचे आने वाद यहाँ पे आपको noir का option देखने को मिल जाएगा तो इस noir वाले options पे हम लोग click कर देंगे guys जैसे ही click करेंगे यहाँ पे कई सारे filters आपको देखने को मिल जाएगे तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक h02 करके एक filter है h02 करके एक filter है तो इस filter को हम लोग ले लेंगे और लेने वाद इसकी settings को क्या करना होगा यहाँ पे नीचे आपके इसकी grain जो है ना बिल्कुल हम जीरो कर देंगे और जीरो कर लेने गवाद simple से आपको यहाँ से right क्लिक करके और देख सकते हैं आपकी R2R आपकी पूरी photo कुछ इस टाइब से दिखने लगी है तो क्या करने वाले हैं guys उपर side में इस cross steer के icon पे क्लिक कर लेंगे view edit पे क्लिक करेंगे आपको इस वाली icon पे क्लिक करना होगा और यहाँ से size आपको जीरो हो जाएगा तो photo को guys आपको जूम कर लेना होगा और आपके screen पे जो भी यहाला effect आया है इसे कुछ इस टाइब से आपको remove कर लेना होगा तो photo photo से ऐसे आप remove कर लीजिएगा मैं भी कर लेता हूँ photo photo से so guys ऐसे remove कर लेने एक बाद simple से right click करके आपको यहाँ से back हो जाना होगा और back होते ही guys आपकी पूरी photo कुछ इस टाइब से दिखने लगेगी तो इसके बाद हम लोग को देख सकते हैं background में काफी जादा white है तो इसको भी black करने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं इस pencil वाले icon पे click कर देंगे और आप लोगों को ऐसे उपर आके यहाँ पे एक brush का option देखने को मिल जाएगा तो brush वाले options पे हम लोग click कर लेंगे guys click कर लेने वाद आप लोगों के सामने चार brush यहाँ पे देखने को मिल जाएगे तो यहाँ पे एक dodge and burn का option मिल जाएगा तो इसको हम लोग select कर लेंगे और इसकी size को क्या रखना होगा size को हम लोग minus 10 कर लेंगे और कर लेने वाद simple से आपको अपने background पे कुछ इस type से draw कर देना होगा जहाँ जहाँ पे white है वहाँ पे कुछ इस type से आपको draw कर लेना होगा जैसे कि मैं कर रहा हूँ तो guys ऐसे draw कर लेने वाद simple से आपको यहाँ से right click कर के आपको यहाँ से देख सकते हैं आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइब से दिखने लगी है तो गाइज इसके आद हम लोग क्या करने वाले हैं PNG को एड़ करने वाले हैं तो उस PNG को एड़ करने के लिए इस Pencil और आइकन पर क्लिक कर देंगे और आप लोगों को ऐसे नीचे आना होगा गाइज नीचे आने कवाद यहाँ पर Double Exposure के Options पर क्लिक कर देंगे प्लस वाला आइकन और यहाँ से एक PNG को हम लोग एड़ कर लेते हैं और इस PNG को लेने कवाद गाइज आपको कोने साइड में उपर में कुछ इस टाइब से लगाके और बीच वाले पर क्लिक करके यहाँ से Lighting क्लिक कर देंगे गाइज लाइट एन क्लिक कर लेने कवाद थोड़ा सा इसे कुछ इस टाइब से करके इसकी Obesity को हम लोग थोड़ा सा कम कर लेंगे और यह सारा setting आप कर लीजेगा उसके बाद यहाँ से Right Click कर देजिएगा गाइज क्लिक कर लेने के बाद अगर हम एक PNG को और Add करने वाले हैं तो उसको भी हम लोग से तरीके से Add कर लेते हैं तो Pencil वाले आइकेन पर क्लिक करना होगा Double Exposure, Plus वाला आइकेन और इस PNG को भी हम लोग इस कोने में लगा लेंगे और बीच वाले पर क्लिक करके गाइज ना यहाँ से इसे भी हम लोग Light In क्लिक करके इसकी ऐसे जूम कर लेंगे थोड़ा सा और इसकी भी Opacity को हम लोग थोड़ा सा कम कर लेंगे लगवग इतना कर लेंगे इतना कर लेंगे बाद सिंपल से आपको एगान यहाँ से राइट क्लिक कर देना होगा जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे आल टू आल आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइब से दिखने लगेगी तो गाइज इसकी बाद हम लोग क्या करने वाले हैं एक WhatsApp status PNG को भी add कर लेते हैं तो उस PNG को add करने के लिए इस pencil पर क्लिक कर देंगे double exposure, plus वाले icon और इस PNG को भी सिंपल से यहाँ से हम लोग add करके और ऐसे छोटा करके ना इस कोने साइड में कुछ इस टाइब से लगा के और नीचे साइड में 3 options मिलेंगे तो बीच वाले पर क्लिक करके light end क्लिक कर देंगे गाईज और कर लेने के बाद इसे थोड़ा सा और हम लोग बढ़ा कर लेते हैं और यहाँ से सिंपल से आपको right क्लिक कर देना होगा और again गाईज एक PNG को हम लोग और add करने वाले हैं इसको भी add करने के लिए इस पेंसल पर क्लिक डबल एक्सपोजर प्लेस वाल आइकेन और यहाँ से एक सैड आयम सैड का FNG लेंगे और इसे भी यहाँ पर इस कोने में ऐसे लगा के बीच वाले पर क्लिक करके यहाँ से light end क्लिक कर देंगे और इसे कुछ इस टाइब से perfect कोने में लगा लीजेगा और right क्लिक कर दीजेगा तो गाइज जैसे ही आप यह सारा settings करेंगे तो R2 आपकी पूरी photo कुछ इस टाइब से दिखने लगेगी तो गाइज इसको आद हम लोग क्या करेंगे इस pencil पे क्लिक कर लेंगे और यहां से double exposure के icon पेगान हम लोग क्लिक करके plus one icon और एक png को भी और हम लोग ले लेगे और इसे लेने गाद आपको कुछ इस टाइब से rotate करके और नीचे side पे ऐसे लगा देना होगा और बीच वाले पे क्लिक करके light end क्लिक करके simple से right क्लिक कर देंगे तो guys जैसे ही आप यह पूरी settings करेंगे तो आल टू आल आपकी पूरी photo कुछ इस टाइब से दिखने लगेगी तो guys इसके वाद हम लोग क्या करने वाले अपनी face पे light देने वाले हैं और smooth ही करने वाले साथ में तो दोनों करने के लिए इस pencil पे click कर देंगे और यहाँ पे portrait का option आप लोगों को देखने को मिल जाएगा तो इस portrait वाले options पे click कर देंगे और guys जैसे ही click करेंगे यहाँ पे यह automatic smooth to जो है ना select कर लेगा तो पहले number को हम लोग ऐसे increase कर लेंगे और second number को fully increase करके और right click कर देंगे और guys जैसे ही आल्ट वाल आप यह फूरी settings करेंगे तो आपकी photo कुछ इस type से दिखने लगेगी जो काफी awesome भी लग रही है और यहाँ से photo को save करने लिए क्या करेंगे तीर वाले icon पे click करके simple से export क्लिक कर देंगे और हम लोग की यहाली photo gallery में save हो जाएगी